इमाचिल प्रदेश के विश्वसनिय ज्वेलर बूशिन ज्वेलर सोलन कोरोना वाइरस को लेकर राज्य सरकार के आदेशों से पहले मंडी जिला प्रशासन ने अपनी स्तर पर पिछले कल दो बजे से ही जिला भर में कर्फ्यू घोशित कर दिया था इस कर्फ्यू के दौरान प्रशासन ने सुबह 10 बजे से दो पहर 2 बजे तक जरूरी सामान खरीदने की रियायत दे रखी है आज कर्फ्यू के पहले दिन इस रियायत अवधी के दौरान लोग अपने घरों से बाहर निकले और बाजारों में पहुँच कर जरूरत के सामान की खरीदारी की किसी ने राशन खरीदा तो किसी ने सबजियां किसी ने फल आधी खरीदे तो किसी ने दवाईया बाजार में किसी भी प्रकार की भीड नजर नहीं आई लोग जरूरत के हिसाब से अपने घरों से बाहर निकले और कर्फ्यू का पूरी तरह से पालन किया जहां मैं आपके माध्यम से सभी लोगों को आश्वस करना चाहूंगा कि जब से कोरोना वाइरस का आउटब्रेक हुआ है तब से हम कंटिन्यूस जो हमारी सप्लाई उस पे देख रहे हैं जिला मंडी में अगर हम आटा और चावल की बात करे तो हमारे पास पूरे जिले के लिए तीन महने की सप्लाई हमारे जिले में है तो कोई डिस्ट्रिबिशन में दिक्कत नहीं आएगी जहां सब्जियों की बात है आज का हमने इसको स्टॉक लिया है तो साथ दिन की सब्जियां हमारे पास आज है कि 7 दिन के लिए पुरे मंडी जिले के लिए सबजिया काफी है और क्योंकि सबजिया perishable है तो उसके लिए हम जो हमारा workflow है जो supply chain है, उस पे भी हमारे नजर है, ताकि और supply जो पंजाब से आनी है, बाकी जगा से आनी है, वो भी सुचार रूप से हमारे चलती रहे हैं तो जब से हमने curfew impose किया या जब से lockdown चला हुआ है, हमारी लगातार नजर इस पे है कि कोई भी essential commodity कहीं पर भी उसकी ना कमी आज है, ना आने वाले दिनों में रहने वाली है, इसके लिए हम पुरा प्रयास कर रहे हैं और लोग अस्वस्त रहे हैं कि जब उनको relaxation दी जाएगी कि उनको जोए सम्वान उपलप्त हो जाएगा। कि उनको जब उनको जब याएगी